Hello everyone, welcome back to my channel kunj official our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर लें ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। महाशिवरात्रि उपाय, महाशिवरात्रि पर कर ले ये खास उपाय, चमक जाएगा सोया हुआ भाग्य। महाशिवरात्रि व्रत 2023 पूजा विधि, शुभ मुहूर्त उपाय। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि इस दिन भगवान शिव को प्रसन्न करने के कुछ विशेष उपाय किए जाए तो समस्त मनोकामना पूरी हो सकती है। फागुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जाता है। इस साल 18 फरवरी को महाशिवरात्रि का पावन पर्व मनाया जाएगा। इस दिन शिव भक्त व्रत रहकर, उपवास रखकर भगवान शिव को जलाभिषेक, रुद्राभिषेक, दूधाभिषेक, जागरण इत्यादि विभिन्न तरीके से मनाएंगे, रिझाएंगे। सुहागन स्त्रियां अपने सौभाग्य की वृद्धि करने के लिए, अविवाहित लड़कियां सुयोग्य एवं मनपसंद जीवन साथी की प्राप्ति हेतु शिव की पूजा अर्चना करेंगी। इस दिन चतुर्दशी लिंग की पूजा की जाएगी। मान्यता है कि इस दिन भगवान शिव अर्धरात्रि में ब्रह्मा जी के अंश से लिंग रूप में प्रकट हुए थे। कई जगहों पर मान्यता है कि इसी दिन भोलेनाथ का गौरा माता से विवाह हुआ था। इस दिन विधि विधान से भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना किया जाए तो सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। भगवान शिव को प्रसन्न करने के कुछ विशेष उपाय किए जाए तो समस्त मनोकामना पूरी हो सकती है। ये उपाय से चमक सकते हैं किस्मत। यदि विवाह में अड़चन आ रही है तो शिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर केसर मिलाकर दूध चढ़ाएं, जल्दी ही विवाह के योग बन सकते हैं। दूसरा, मछलियों को आटे की गोलियां खिलाएं। इस दौरान भगवान शिव का ध्यान करते रहे। ये धन प्राप्ति का सरल उपाय है। तीसरा, शिवरात्रि पर 21 बेलपत्र पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। इससे आपकी इच्छाएं पूरी हो सकती है। चौथा, शिवरात्रि पर नंदी बैल को हरा चारा खिलाएं। इससे जीवन में सुख समृद्धि आएगी और परेशानियों का अंत होगा। पांचवा, शिवरात्रि पर गरीबों को भोजन कराएं। इससे आपके घर में कभी अन्न की कमी नहीं होगी तथा पितरों की आत्मा को शांति मिलेगी। छठा, पानी में काले तिल मिलाकर शिवलिंग का अभिषेक करें व ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। इससे मन को शांति मिलेगी। सातवां, शिवरात्रि पर घर में पारद की शिवलिंग की स्थापना योग्य ब्राह्मण से सलाह कर स्थापना कर प्रतिदिन पूजन कर सकते हैं व इससे आपकी आमदनी बढ़ाने के योग बन सकते हैं। आठवां, शिवरात्रि के दिन आटे से ग्यारह शिवलिंग बनाए व ग्यारह बार इनका जलाभिषेक करें। इस उपाय से संतान प्राप्ति के योग बनते हैं। नौवां, शिवलिंग का 111 बार जलाभिषेक करें। साथ ही ओम हूम जूम सह ओम भूर्भुवस्वः ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधि पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधना मृत्युर्मोक्षे अमामृता। ओम स्वाहा भुवः भू ओम सह जू वह ओम मंत्र का जाप करते रहे। इससे बीमारी ठीक होने में लाभ मिलता है। दसवां, शिवरात्रि पर भगवान शिव को तिल व जौ चढ़ाएं। तिल चढ़ाने से पापों का नाश व जौ चढ़ाने से सुख में समृद्धि होती है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये महाशिवरात्रि उपाय, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड share करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.